अब जैसे मान लीजिए आपको आपका काम को क्लियर करना है, तो आप देखेंगे जो CEC button है इसके ऊपर में क्लियर वर्क लिखा हुआ है। तो जैसे मान लीजिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सेकंड दबा के क्लियर वर्क करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब आप क्लियर वर्क करेंगे तो देखिए आपका ये सारा जो है ये सब डिफॉल्ट में चला जाता है। अब जैसे फॉर एग्जांपल हमने डेट फंक्शन यूज़ किया था, तो मैं सेकंड दबा के डेट पे जाता हूँ, तो देखिए अभी भी हमारा वही वाला डेट सारा स्टोर्ड है। तो इसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, मैं सेकंड दबा के जब क्लियर वर्क दबाऊंगा तो मेरा सारा डिफॉल्ट सेटिंग्स आ जाएगा। मैंने जो भी फंक्शन में आपको क्लियर करना है तो आपको उस फंक्शन के अंदर जाके सेकंड और फिर CEC वाला बटन दबाने से आपका वो फैक्ट्री सेटिंग्स में चला जाएगा, ठीक है। बट ये जो TVM के बटन्स हैं इनको अगर आपको करना है तो आपको बेसिकली क्या करना पड़ेगा, सेकंड में जाके FV button दबाना पड़ेगा। ये जो क्लियर TVM जो लिखा हुआ है ना, इससे आपके TVM के सारे चीज़ें क्लियर होंगी। ये जो 5 बटन है ये TVM के बटन है, तो इसको अगर आपको क्लियर करना है आपको सेकंड दबा के आपको FV वाला बटन दबाना पड़ेगा, तो इससे आपका पूरा चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। Thank you.